तो यह आप देखिए इसका पहले चोटा साइज का मने लिया रिमेजिंग सिलिंडर हमारा है और इसमें हम डालेंगे तो डिस्पेस करेंगा दोनों लेवल का डिफिर्स हम दे लेंगे ठीक है तो यह पहले इसका वेट देखो कितना रहा है निहां से देखो इसका पकड़ो मा देखो दो लाइन कितनी होती है तो कितना टुटि के बाद चार आइड करो तो चौविस रुपे ना फटा यह 24 ग्राम हो गया अब आप यहां देखे इसको इसका इनिशिल रीडिंग बताएं राम कुमार जी देखो जब उधर जैराम जी देख लेंगे उसका इनिशिल री इमर्ज कर रहा हूँ अब हमने दो रीडिंग लेनी है एक तो लेबल की लेंगे हम तो कितना लेबल हो गया कि दियान से देखे कितना लेबल है 74 74 अब इसमें देखे जड़ा यहां उपर वेट कितना हो गया इसका वेट इन वाटर कितना लेबल है इसका मतलो 22 22 इंग्जेक्ली अग्जेक्ली अग्जेक्टा रहा है 21 और इसका लेबल जो है वह सेवन्टी फोर तो अब आप महरा जो है यहां गर आम देखे तो वेट इन एर अफ़ बॉड़ी कितना था यह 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 24 ग्राम यह वेट इन वाटर वेट इन वाटर कितना था 21 ग्राम और लॉस इन वेट कितना आ जाएगा 3 ग्राम अब जो आपने इनिशल लेबल था हमारा इनिशल लेबल 70 था सब इनिशल लेबल अफ वाटर कितना था 70 ग्राम और उसके बाद था फाइनल लेबल अफ वाटर कितना था 74 ml था तो डिफरेंस कितना आया वाटर डिस्पेस कितना आया 74-70 that is 4 ml ठीक है तो वेट कितना आ गया 4 ग्राम अब इसमें थोड़ा सा एरर आया है वह इसलिए आया है कि वोल्यूम जितना छोटा होने की जिससे एक तो हां मार्किंग में और दूसरा स्पिंग बैलन्स की जो लीस काउंट है वो टू है वो एक एक ग्राम नहीं ना पा रहा कि जिसकी मुझे से आपका यह डिफ हमारे कुछ लिमेटेशन हैं जो लीस काउंट था वो टू है ग्राम की है एक ग्राम की लीस काउंट ही नहीं मेरे पास तो मेजर कैसे करूंगा तो इसलिए वो डिफरेंस आया है